हेलो क्लास थर्ड, कैसे हो बच्चों आप लोग? बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने अपनी छुट्टियों में खूब इंजॉय किया होगा और उसके साथ साथ अपनी पढ़ाई को भी जारी रखा होगा। ठीक है बच्चों? तो आ, क्लास थर्ड, आज मैं आपको आपकी हिंदी व्याकरण की जो पुस्तक है उसका पाठ नौ क्रिया का वाचन करवाने जा रही हूँ। हमारा जो हिंदी साहित्य का पाठ्यक्रम था, जो हिंदी लिटरेचर का सिलेबस था, वो हमने पूरा कर दिया है। अब हमारे जो हिंदी व्याकरण की पुस्तक है, उसमें हमारा जो भी पाठ्यक्रम शेष रहता है, अब हम उसको लेकर के चलेंगे और उसको पूरा करेंगे। तो आज उसी क्रम में मैं आपकी जो हिंदी व्याकरण की पुस्तक है, उसका पाठ नौ क्रिया पाठ नौ क्रिया का वाचन करवाने जा रही हूँ। आप लोग अपनी हिंदी साहित्य की पुस्तक का पेज नंबर फोर्टी सेवन निकालिए और जो मैं समझा रही हूँ उसको बहुत ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए और समझिए और सुनिए। ठीक है बच्चों? तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्रिया। क्रिया किसे कहते हैं? क्रिया का क्या अर्थ है? क्रिया का अर्थ है कि किसी काम का होना या किसी काम को करना। अब जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ और आप पढ़ रहे हैं तो मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मैं कौन सी क्रिया कर रही हूँ? पढ़ाने की क्रिया। और आप पढ़ रहे हैं, आप कौन सी क्रिया कर रहे हैं? आप पढ़ने की क्रिया कर रहे हैं। ठीक है बच्चों? तो अब आप सभी बच्चों ने अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक का पेज नंबर 47 निकाल लिया होगा। यहाँ पर देखिए बच्चों, चित्र के माध्यम से क्रिया का वर्णन किया गया है। अब आप लोग बहुत ध्यान से अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक के पेज नंबर 47 को देखिए। इस आ, इस पेज में आपको चार चित्र दिखाई दे रहे हैं, ठीक है? जैसे यहाँ पर घर में मेहमान आ रहे हैं, यहाँ पर माँ खाना बना रही हैं, यहाँ पर देखिए मेहमान बातचीत कर रहे हैं और यहाँ पर दादा दादी जो है वो पूजा कर रहे हैं, ठीक है? तो यहाँ पर जो पुस्तक में अब ध्यान दीजिए, आज हमारे घर में मेहमान आए हैं। माता जी रसोई घर में मेहमानों के लिए भोजन बना रही हैं। पिताजी उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। दादाजी व दादी जी पूजा घर में पूजा कर रहे हैं। तो आप लोगों ने बच्चों अपनी पुस्तक में देखा होगा कि जो पंक्तियों, जिन पंक्तियों में आ, लाल रंग से जिन, जिस, जिन शब्दों को दर्शाया गया है, जैसे आए हैं, बना रही हैं, बातचीत कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, तो जो ये रंगीन शब्द हैं यह हमें किसी न किसी काम के होने के बारे में बता रहे हैं। यहाँ पर देखिए, मेहमान आए हैं, यानी कि मेहमान ने कौन सी क्रिया करी? आने की क्रिया। तो आना, माताजी रसोई घर में क्या बना रही हैं? भोजन बना रही हैं। तो यहाँ पर भोजन बनाना, पिताजी मेहमानों से बातचीत कर रहे हैं, तो बातचीत करना, और दादा दादी पूजा घर में पूजा कर रहे हैं, तो पूजा करना, यह किसी कार्य के होने को दर्शाता है। यह जो कार्य है इसको क्रिया कहते हैं। तो क्रिया की परिभाषा क्या होगी कि जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पाया पता चलता है या हमें करना या होना पाया जाता है, उसे क्रिया कहते हैं। ठीक है, जैसे जैसे कि अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मैं पढ़ाने की क्रिया कर रही हूँ। अभी आपकी मम्मी रसोई में खाना बना रही होंगी, तो मम्मी कौन सी क्रिया कर रही है आपकी? खाना बनाने की, तो यानी कि बनाने की क्रिया। और कुछ बच्चे पढ़ रहे होंगे तो वो बच्चे कौन सी क्रिया कर रहे हैं? पढ़ने की क्रिया। यानी कि जो कार्य होने का बोध हो, जिन शब्दों से किसी कार्य के होने का बोध होता है उसको क्रिया कहते हैं। अब जैसे कोई दी, दीदी रंगोली बना रही है, ये एक वाक्य है, दीदी रंगोली बना रही है, तो यहाँ पर किस कार्य के होने का पता चलता है? बनाने का। तो क्रिया क्या हुई? बनाना। जैसे बच्चा साइकिल चला रहा है, तो वो कौन सी क्रिया कर रहा है? साइकिल चलाने की क्रिया कर रहा है। तो यहाँ पर कौन सा कार्य हुआ? चलाने का। तो क्रिया कौन सी हुई? चलाना। ठीक है बच्चों, तो आप लोग बहुत ध्यान से और बहुत अच्छे से इस पाठ को पढ़िएगा। आपको ये बहुत आसान है, बहुत इजी है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो एक बार हम फिर दोहराते हैं कि जिन शब्दों से किसी कार्य के होने या करने का पता चलता है उसे हम क्रिया कहते हैं। और एक चीज़ और, क्रिया में कुछ ध्यान देने की बातें हैं, जैसे कोई भी वाक्य क्रिया के बिना अधूरा है। ठीक है, जैसे माता जी कपड़े धो रही हैं, अगर मैं यहाँ पे धो माता जी कौन सी क्रिया कर रही है? धोना। धोना या धो रही है को हटा दो तो माता जी कपड़े रही हैं। तो ये इस जो वाक्य का कोई अर्थ नहीं रह जाता है। तो इसीलिए कहा गया है कि बिना क्रिया के कोई भी वाक्य पूरा नहीं होता, वाक्य अधूरा रहता है। और हिंदी में सामान्यतः क्रिया वाक्य के अंत में आती है। जैसे राम पढ़ रहा है, पढ़ रहा है। हम ऐसे नहीं बोलेंगे पढ़ रहा है राम, ये प्रॉपर सेंटेंस नहीं होगा, प्रॉपर वाक्य, उचित वाक्य नहीं होगा, नहीं माना जाएगा। तो हमें यदि हमें ऐसे बोलना होगा कि राम पढ़ रहा है। तो यहाँ पर जो क्रिया में ध्यान देने योग्य बातें हैं वो यह है कि किसी भी क्रिया के बिना वाक्य अधूरा है और हिंदी में सामान्यतः क्रिया वाक्य के अंत में आती है। ठीक है बच्चों, पेज पलटिए। अब देखिए यहाँ पर कुछ क्रियाएँ दी गई हैं, हम पढ़ेंगे उनको। जैसे खेलना, पढ़ना, सोना, गाना, देना, लेना, दौड़ना, रोना, हंसना, नाचना, लाना, बनाना, सुनना, उड़ना, पकड़ना। तो इन सभी शब्दों में किसी न किसी कार्य के होने का पता चलता है, किसी कार्य के होने का बोध होता है, तो ये क्रिया कहलाई जाएँगी। तो आज हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा कि जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उन्हें हम क्रिया कहते हैं और भाषा में क्रिया के बिना वाक्य अधूरा होता है। ठीक है बच्चों, अब अभ्यास के लिए देखिए यहाँ पर चित्रों को देखकर क्रियाएँ लिखिए। आपने देखा होगा यहाँ पर क्या हो रहा है, बच्चे खेल रहे हैं, तो कौन सी क्रिया हो गई? खेलना। यहाँ पर बच्चे सो रहे हैं, तो क्रिया कौन सी हो गई? सोना। यहाँ पर बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो कौन सी क्रिया हो गई? पढ़ना। और यहाँ पर बच्चे क्या कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं, तो बात करना, ये क्रियाएँ हैं। ठीक है, तो बच्चों अब आप इस पाठ को एक बार घर में बहुत अच्छे से दोहराइएगा और इसी पाठ से संबंधित मैं आपको अब छब्बीसवां गृह कार्य दूँगी, वो आप मुझे बहुत अच्छे से करके भेजिएगा। और मेरा सभी बच्चों से ये कहना है कि आप लोग जो भी, जब भी कोई भी गृह कार्य हमें सेंड करते हो, हमें भेजते हो, तो उसके ऊपर गृह कार्य का नंबर अवश्य आपको मेंशन करना है। जैसे अभी तक आपने ट्वेंटी फाइव तक गृह कार्य कंप्लीट कर लिया। अब जो भी गृह कार्य जाएगा वह आपका छब्बीसवां गृह कार्य होगा। तो गृह कार्य शुरू करने से पहले आप सबसे ऊपर हेडिंग डालेंगे कि twenty six home assignment of Hindi. इस टाइप से आप लिख करके प्रॉपरली मेंशन करके अपना नाम, अपना क्लास, अपनी सेक्शन, उसके बाद आप गृह कार्य को बहुत अच्छे से करके सेंड करिएगा। ठीक है बच्चों?